खाने की ये दो थालियां जो आपके सामने रखी हैं, दुनिया की बड़ी से बड़ी बीमारी को ये खाने की दो थालियां ठीक कर सकती हैं, चाहे वो ब्लड प्रेशर हो, चाहे शुगर हो, जोड़ों का दर्द हो, लीवर की प्रॉब्लम हो, kidney की प्रॉब्लम हो। खाने की ये थाली, जैसे इसमें आप देख रहे हैं फ्रूट्स। मैं आपको तरीका बताता हूँ पहले करना क्या है। सबसे पहले आपको एक वेइंग मशीन पे अपना वजन तोलना है। जैसे अब आपके सामने मेरा वजन आ रहा है, मेरा वजन आया अड़सठ किलो, यानी कि मेरा वजन हो गया अड़सठ किलो। अब इसके हिसाब से मुझे नाश्ते में लगभग ये एक, एक खाली थाली तोल के वजन दिखाओ जरा यहाँ पे, ये मैं आपको थाली भी खोल के दिखाता हूँ। इसको ये इसको प्लेन करो, यस, जीरो करो, अब इसको रखो, यस। मेरा वजन था अड़सठ किलो, यानी कि लगभग मुझे 600 ग्राम अब ये फ्रूट्स खाने हैं। देखो आपके सामने ये फ्रूट्स की प्लेट लगभग 600 ग्राम के लगभग की, तो इसको आज के बाद आपने प्लेट वन बोलना है। और जो भी आप रूटीन में खाते हो, ये आपके सामने जो हमारी भोजन की भारतीय थाली, जिसमें ये हमारे सामने पनीर और पालक है, ये दाल है, सूखी सब्जी, चावल और रोटी, इसको हम बोलते हैं, इसको आज के बाद आप बोलना है प्लेट टू, यानी कि ये बनेगी प्लेट टू। जो भी आप खाते हो वो प्लेट टू है। उससे पहले आपने नाश्ते में बारह बजे तक वजन गुणा दस ग्राम प्लेट वन ऐड कर लेनी है। तो ये आपका बन गया नाश्ता। अब हम बात करते हैं कुछ पेशेंट्स की, और फिर मैं आपको बुलाऊंगा लंच और डिनर में प्लेट वन और प्लेट टू का क्या करना है। उससे पहले मैं आपको पेशेंट मिलवाता हूँ। डॉक्टर यामिनी आए मेरे साथ आप। तो ये हमारा Hiims हॉस्पिटल, आप पूरा कैंपस देख सकते हो। ये दिल्ली एनसीआर बॉर्डर पे मेरठ में स्थित है, मेरठ की शुरुआत में, जो एक हज़ार बेड का एशिया का सबसे बड़ा हॉस्पिटल है। आइए मैं आपको पेशेंट से मिलवाता हूँ। ये हमारे साथ एक पेशेंट हैं जो आप सर कहाँ से आप आए हो एक बार बताएं जरा पूरा।
सर मैं मैं यूएसए से आया हूँ।
यूएस से आए हो। आपको क्या प्रॉब्लम के लिए आप यहाँ आए थे?
kidney.
kidney की। अभी कितने दिन हो गए आपको हमारे हॉस्पिटल में?
छः दिन।
छः दिन में आपको अपने आप को क्या फ़र्क लग रहा है?
बहुत हल्का फ़र्क हो रहा है, मेरा वेट भी कम हुआ है, चार चार किलो।
कितना वेट कम हुआ आपका? चार किलो छः दिन में कम हुआ है।
जी।
पूरे देश के लोग, विदेशों के लोग आपको देख रहे हैं। इस हॉस्पिटल में आपको ऐसी क्या खास बात लगी जो आपको दुनिया के दूसरे हॉस्पिटल में नहीं लगती?
अपनापन।
इस हॉस्पिटल में हॉस्पिटल वाली बात भी नहीं है।
नहीं है, घर वाली बात है।
ठीक है, घर वाली बात है। Thank you. एक और है हमारे साथ, आप एक बार उठे मैडम, जरा बताएं जरा कि आप कहाँ से आप आए हो और उधर कैमरे में देख के।
हाँ जी नमस्कार, मैं नेपाल से हूँ और मैं मेरे हस्बैंड को लेके आई थी। मेरा हस्बैंड का kidney फेल हुआ करके डॉक्टर बोला, इसीलिए हम आए थे इधर। आने के बाद तो हमें यहाँ का इन्वायरमेंट ही बहुत ही भाया और यहाँ का treatment और यहाँ का सबका व्यवहार, वो प्यार सा नजरा उनका, एकदम से मुस्कुरा के हम सबको खिलाना।
अभी कितने दिन हो चुके हैं आपको इस हॉस्पिटल में?
आज ट्वेंटी वन डेज पूरा किए।
आज इक्कीस दिन पूरे हो गए हैं।
हाँ जी, हाँ जी।
और उनको रिजल्ट क्या मिला है?
उनको उनको भीतर से एकदम एनर्जी नहीं था, एकदम थके हुए गले हुए ऐसे थे।
ओके,
उनका क्रिएटिनिन भी डाउन हुआ है अभी, वन पॉइंट समथिंग डाउन हुआ है और उनका यूरिया लेवल भी घट गया है, फिफ्टी अराउंड यूरिया लेवल भी घटा हुआ है। लेकिन अंदर से एकदम आप लोगों ने treatment के साथ हम लोग को जीने सिखाया है।
तो आप पूरे देश के लोग आपको देख रहे हैं, नेपाल वाले भी देख रहे हैं, पूरे देश विदेश के लोग देख रहे हैं, क्या आप कहना चाहोगे ayurveda के बारे में उनको?
जो हमारे परंपरा हमारे ऋषियों ने जो दिया है उसमें अमृत है, वो अमृत पान हम कर रहे हैं। हमने उस दिन कैंटीन में भी बोला, धरती का एक स्वर्ग का अनुभव होता है, स्वर्ग में आदमी खुश रहता है करके हमने सुना है, शास्त्रों में पढ़ा है, लेकिन वो खुशी हमें यहाँ मिला है, इसीलिए ये धरती का एक स्वर्ग है।
चलो thank you, thank you very much.
Thank you so much.
इसके अलावा मैं चाहूँगा एक और पेशेंट है हमारे साथ, इनकी भी आप बीती सुनते हैं, ये ब्रह्मा कुमारी को पूरा फॉलो करते हैं, तो मैं चाहूँगा आप भी पूरा अपना अनुभव बताइए, आपको क्या तकलीफ थी और क्या दिक्कत थी?
मेरे को आचार्य जी, मेरे को लीवर की, लीवर में सिरोसिस और जॉन्डिस काफ़ी बतला दिया गया था और एलोपैथी में मेरे को ये बतलाया था कि भाई आपको लीवर ट्रांसप्लांट कराना पड़ेगा और कोई चारा नहीं, आज नहीं कराओगे तो आपको महीने के बाद कराना पड़ेगा और आप 40 लाख रुपए जो है आप उसका इंतज़ाम कीजिए और एक डोनर का इंतज़ाम कीजिए, फटाफट आप पैसे लेके आ जाइए और हम आपका ऑपरेट करना स्टार्ट कर देंगे किसी भी तरीके से।
ये कितने दिन पुरानी बात है ये?
ये लगभग आचार्य जी पंद्रह दिन पुरानी बात है।
ओके, हमारे बारे में कैसे पता चला आपको?
फिर उसके बाद हाँ, फिर मैं वीडियोस देखता रहता था। अब जिसको कहते हैं मरता क्या ना करता, तो मैं वीडियोस देखता रहता था, तो एकदम अचानक मेरे सामने एक रोशनी नज़र आई और वो रोशनी है आचार्य जी और Hiims हॉस्पिटल। तो जब मैंने काफ़ी वीडियोस देखनी स्टार्ट की तो उसके बाद मेरे को पता लगा यहाँ पर मेरा इलाज हो सकता है। तो मेरे घर के पास में शुद्धि एक जो है क्लिनिक है, वहाँ मैं गया और जा कर के मैंने डॉक्टर साहब से बात की तो उन्होंने कहा फटाफट आप जो है वहाँ पर चले जाओ और आपका पूरा लीवर जो है ठीक हो जाएगा, आप उम्मीद के साथ जाओ।
अभी आपको यहाँ पे आए हुए कितने दिन हो गए हैं?
मेरे को दस दिन हो गया आज।
दस दिन में आप क्या-क्या अनुभव कर रहे हो? दस दिन में क्या बेहतर अनुभव कर रहे हो पहले से?
दस दिन के अंदर मुझे ऐसा लगा कि भाई मैं बीमार, मतलब मेरा लीवर में कोई प्रॉब्लम है ही नहीं जो मुझे अभी फील हो रहा है। खाने में, पीने में, घूमने में, फिरने में पहले मेरे को कमज़ोरी होती थी, केमिकल्स बढ़ने स्टार्ट हो जाते थे और पता नहीं कितनी सारी गोलियाँ मैं खाया करता था। अब वो धीरे धीरे करके गोलियाँ जो है मैंने ख़त्म कर दी हैं और यहीं की मेडिसिन मेरे को जो दी जा रही है मैं उसी मेडिसिन को ले रहा हूँ। और तीन चार दिन से तो मैं एलोपैथी की ले ही नहीं रहा बिल्कुल भी, और यहीं की मेडिसिन से मैं काफ़ी रिलीफ महसूस करता हूँ और बहुत कंफर्ट। यहाँ का जो Hiims का जो एक एनवायरनमेंट है, मैं समझता हूँ कि अभी तक मैंने किसी हॉस्पिटल का ऐसा एनवायरनमेंट नहीं देखा और मैं उम्मीद भी करता हूँ कि जो Hiims हॉस्पिटल है ये आगे आचार्य जी से प्रार्थना कर रहा हूँ मैं, ये इनके लिए नहीं, ये हम सब लोग जो पेशेंट बढ़ा दिए हैं एलोपैथी ने, उनके लिए एक किस्म से उनकी जड़ें उखाड़ दो और हम सब लोगों को आप जो है एक बहुत अच्छा स्वास्थ्य प्रदान करो। मैं उम्मीद करता हूँ। धन्यवाद डॉक्टर साहब।
जड़े बड़े हमें किसी की नहीं उखाड़नी, हम सबको साथ लेके चलेंगे। ये हॉस्पिटल भी इंटीग्रेटेड है कि मतलब एलोपैथी, ayurveda, होम्योपैथी, नेचुरोपैथी सबको साथ लेकर हम इस दुनिया की हेल्प करेंगे। ये पूरा हॉस्पिटल का हमारा प्रांगण है। ये अभी ओपीडी चल रही है तो पेशेंट वेटिंग कर रहे हैं, तब तक मैं आपको वापस से डाइट चार्ट समझा देता हूँ जो मैंने समझाया। ये जो हमारी पूरी बॉडी है, ये जो हमारा फेफड़े है, हार्ट है, लीवर है, kidney है, छोटी आंत, बड़ी आंत, ब्रेन, अगर सही भोजन देते हैं ये सब सही ढंग से काम करते हैं। गलत भोजन लेते ही हमारी पूरी बॉडी प्रॉब्लम में फंस जाती है और बीमारियों की चपेट में आ जाती है। तो मैंने आपको बताया था कि आज के बाद 12 बजे तक ये आपकी प्लेट टू रहेगी, रोटी चावल सब्जी रोटी जो भी है, और ये प्लेट वन हो जाएगी फ्रूट्स। तो 12 बजे तक ये रहेगा। अब आ जाते हैं 12 बजे के बाद लंच में। तो लंच में आपका वजन, जितना वजन है उस वजन गुणा पाँच ग्राम आपको पहले सैलड खानी है। ये गाजर, मूली, प्याज, शिमला मिर्च जो भी आप चाहो, ये पूरी सैलड की प्लेट आप इस तरह पूरी बना सकते हैं, जिसको आप प्लेट वन बोलेंगे, यानी कि दोपहर में ये आपकी प्लेट वन हो जाएगी और उसके बाद जो भी प्लेट टू है वही चलेगी जैसे है। लेकिन नाश्ते में वजन गुणा दस ग्राम था, लंच में वजन गुणा पांच ग्राम है। ये आप वजन तोल के भी दिखा सकते हैं इनको कि जैसे ये जी, ये देखिए मेरा वजन अगर अड़सठ किलो है तो लगभग मैं सवा तीन सौ ग्राम सैलड की पहले प्लेट खाऊंगा, तो ये मेरी प्लेट वन बन जाएगी। उसके बाद जो प्लेट टू चलेगी वही चलेगी। इसके बाद बात करते हैं डिनर की, यानी कि रात की। रात को भी आपको प्लेट वन पहले खानी है और उसके बाद कोशिश करिए, अगर आपको शुगर है, बीपी है, जोड़ों का दर्द है, लीवर प्रॉब्लम है, kidney प्रॉब्लम है, तो कुछ टाइम के लिए, खास तौर पे सिर्फ पंद्रह दिन के लिए प्लेट टू को छोड़ दीजिए, यानी कि प्लेट वन खाइए रात को। यानी कि सूरज डूबने के बाद आपने कुछ टाइम के लिए प्लेट टू को अवॉइड कर देना, यानी कि हटा देना अपनी जिंदगी से। तो ये अगर आप कर लेते हो, और इसके अलावा पूरे दिन में जितना आपका वजन है, यानी कि अगर मेरा वजन जैसे अड़सठ किलो है, यानी कि तो लगभग सत्तर ग्राम, यानी कि सत्तर किलो मान लूं मैं अपने आप को, तो सत्तर ग्राम भीगे हुए ड्राई फ्रूट और इस तरह के पत्ते भी अगर मैं लेता हूं तो मेरा ब्लड प्रेशर भी कंट्रोल रहेगा और मेरी आंतों के अंदर भी पूरी ताकत रहेगी। इसके अलावा जो भी व्यक्ति जोड़ों के दर्द से पीड़ित है या कैंसर का मरीज है, तो उसको नियम से डेली एक इतना बड़ा टुकड़ा हल्दी का, ये हल्दी है कच्ची हल्दी, देखिए आप, इतना बड़ा एक टुकड़ा हल्दी का खाली पेट रोज चबाना है। जिसको भी कैंसर है या जोड़ों का दर्द है तो उसको बड़ा आराम मिलेगा। और जिसको भी हार्ट की ब्लॉकेज है उसको इतना बड़ा टुकड़ा रोज अदरक का लगभग पंद्रह दिन कम से कम लगातार चबाना है, तो हार्ट की ब्लॉकेज खोलने में, वैसोडाइलेशन बढ़ाने में, नाइट्रिक ऑक्साइड का प्रोडक्शन बढ़ाने में ये अदरक पूरा काम करेगी। तो अगर आप ये सब अपनाते हैं तो चाहे kidney की प्रॉब्लम है, चाहे पूरी बॉडी की कोई भी प्रॉब्लम है, आप अपनी बीमारी को रिवर्स करना सीख जाएंगे। पूरे भारत में हमारे बड़े हॉस्पिटल्स और छोटे हॉस्पिटल, जहां अभी हम खड़े हैं, ये हम दिल्ली एनसीआर बॉर्डर पे मेरठ में खड़े हैं। ये पूरा कैंपस 25 एकड़ में फैला हुआ है और पूरे इंडिया से लोग यहाँ आते हैं। 1000 बेड का एशिया का ये सबसे बड़ा हॉस्पिटल, जहाँ kidney fail, liver fail, cancer, thalassemia, बड़ी से बड़ी बीमारी, ये पूरा कैंपस आप यहाँ से इस पोस्टर से भी दिखा सकते हैं। तो ये हमारी पूरी टीम की फोटो भी लगी हुई है। भाई राजीव दीक्षित की याद में जो हमने हॉस्पिटल शुरू किया था, अब पूरे भारत में hiims एक नाम बन चुका है, पेशेंट की एक आखिरी उम्मीद की किरण बन चुका है कि जहां पेशेंट रिवर्स होते हैं। तो आप सब लोग ये प्लेट वन प्लेट टू के कंसेप्ट को समझिए, अपने आप को स्वस्थ कीजिए, यही हमारी आपसे कामना है। Thank you.
भाई राजीव दीक्षित जी के भारत को विश्व गुरु बनाने के सपने को पूरा करने के प्रयास में एशिया का पहला हजार बेड का इंटीग्रेटेड हॉस्पिटल शुद्धिग्राम hiims दिल्ली एनसीआर मेरठ में खुल चुका है। इसके अलावा चंडीगढ़ डेराबसी, नवी मुंबई, लखनऊ, गुरुग्राम, अमृतसर, दिल्ली, लुधियाना और देश के अन्य कई स्थानों पर भी hiims अपनी सेवाएं दे रहा है। हर kidney fail patient, liver patient और कैंसर के पेशेंट तक ये वीडियो पहुंचाकर आप भी इस मुहिम का हिस्सा बनिए।